हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस वीडियो में। मैं हूं Mayur Mogre. आज है ट्वेंटी जनवरी। तो चलिए आज के newspaper को कवर करते हैं 10 मिनट में। अब देखिए, MM Academy App अगर आपने डाउनलोड नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए। यहाँ पर आपको वेरियस कोर्सेज देखने को मिलेंगे, UPSC और बाकी State PCS से रिलेटेड, प्रीलिम्स मेन दोनों ओरिएंटेड है, तो हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट है, लोएस्ट प्राइस पर डाउनलोड कीजिए MM Academy App और वीडियोस को एंजॉय कीजिए। अब देखिए, द हिंदू अगर हम देखते हैं तो एक्सप्लेन सेक्शन आता नहीं है सैटरडे रहने की वजह से, और आर्टिकल्स भी काफ़ी कम है, लेकिन एक काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस में देखने को मिल रहा है, वो क्वेश्चन आने के चांसेस UPSC में 99% है, और वो है टेम्पल आर्किटेक्चर से रिलेटेड। तो अयोध्या मंदिर जो है बेसिकली कौन से टेम्पल आर्किटेक्चर पर बनाया जा रहा है उस पर वो आर्टिकल बात कर रहा है। तो काफ़ी दिलचस्प आर्टिकल है, वो आर्टिकल आप मिस मत कीजिएगा क्योंकि एग्जाम में पूछे जाने की संभावना काफ़ी ज़्यादा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं द हिंदू के आर्टिकल से। तो गियरिंग अप फॉर चेंज। अब देखिए आर्टिकल्स को थोड़ा मैंने यहाँ पर ट्विस्ट किया है, मतलब थोड़ा इंटरेस्टिंग और समझने के लिए आसान बनाने के लिए क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में आर्टिकल्स को तैयार किया है। मतलब जो भी आर्टिकल रहेगा newspaper में उसको सबसे पहले तो हम कॉन्टेक्स्ट क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है उस आर्टिकल का वो समझेंगे, देन उसके बाद क्वेश्चन फॉर्मेट में समझेंगे, जिससे क्या होगा और ईजी हो जाएगा आपको समझने में। मतलब एग्जाम में क्या होता है, क्वेश्चन फॉर्मेट में आता है, है ना, आपको मेंस में लिखना है या प्रीलिम्स में आपको आंसर देने हैं तो सेम क्वेश्चन फॉर्मेट में आता है, इसलिए क्वेश्चन फॉर्मेट में ही अगर हम आर्टिकल को सॉल्व करेंगे या समझेंगे तो और ईजी हो जाएगा। तो देखिए आपको अभी समझ में आ जाएगा कैसे मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर प्राइमरी ऑब्जेक्टिव जो यहाँ पर गियरिंग अप फॉर चेंज है, ये आर्टिकल का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है कि ये बात करता है historical evolution and current role of Indian meteorological department. जो हमारा आईएमडी है उसका जो इवोल्यूशन और करंट रोल रहा है उसके बारे में आर्टिकल बेसिकली बात कर रहा है। और उसी के साथ साथ यहाँ पर वेदर पैटर्न किस तरीके से एनालाइज किया जाता है, क्लाइमेट को किस तरीके से पहचाना जाता है, उसके बारे में इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की बात कर रहा है। तो एम्फेसिस यहाँ पर दिया जा रहा है प्रैक्टिकल कॉलोनियल एरा, मतलब यहाँ पर साउथ वेस्ट मानसून इंपैक्ट जो है हार्वेस्ट पर क्या होता है उसको समझना, ये सब की यहाँ पर बात हो रही है। अब आईएमडी जो है उसको स्टैब्लिश क्यों किया गया था कॉलोनियल टाइम्स में? अब देखिए आईएमडी जो है उसको स्टैब्लिश किया गया जिससे कि जो मिस्टीरियस साउथ वेस्ट मानसून है उसको समझ सके। साउथ वेस्ट मानसून मतलब क्या है, जो हमारा ये इस तरीके का हमारा लैंड मास है नीचे का, है ना, तो यहाँ पर ये ईस्टर्न साइड है, है ना, बेसिकली क्या है ये, अ, ईस्टर्न साइड है, ये है वेस्टर्न साइड, और यहाँ पर यह है सदर्न साइड। तो यहाँ से जो बेसिकली विंड्स आ रहे हैं, मतलब हमारा जो नॉर्मल मानसून आता है वो इसी तरीके से आता है। तो ये मानसून को समझने के लिए जो हमारा नॉर्मल मानसून आता है, जो रेनी सीजन आता है, उसको समझने के लिए यहाँ पर ये बनाया गया था। ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन ने मानसून इन्फ्लुएंस जो हार्वेस्ट पर किस तरीके का होता है, पास्ट वेदर ऑब्जर्वेशन, तो इसके लिए आईएमडी का गठन किया गया था। आईएमडी कैसे इन्वॉल्व हुआ है, यहाँ पर जो डेटा कलेक्शन होता है एनालिसिस में, ओवर द ईयर आईएमडी ने काफ़ी एक्सटेंसिव मेट्रोलॉजिकल डेटा कलेक्ट किया है और उसके वजह से हम यहाँ पर काफ़ी एक्यूरेट होते जा रहे हैं। मतलब अब पहले ऐसा हुआ करता था कि आईएमडी ने पता ही नहीं चलता कब बरसात होने वाली है, कब फ्लड आने वाला है, कब क्या होने वाला है, लेकिन अब काफ़ी तौर पर हम यहाँ पर एक्यूरेट होते जा रहे हैं। हालाँकि पूरी तरीके से नहीं हुए क्योंकि काफ़ी कॉम्प्लेक्स सिस्टम है हमारी, काफ़ी सारी चीज़ें उसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, लेकिन स्टिल हम यहाँ पर एक्यूरेसी की तरफ बढ़ रहे हैं।
तो अब यहाँ पर in which region Indian monsoon increase हो रहा है। अब यहाँ पर मानसून रेनफॉल जो है वो तहसील जो इंडो गैंगेटिक प्लेन में लोकेटेड है वहाँ पर काफ़ी इंक्रीज होता जा रहा है। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो डिक्रीज रेनफॉल क्यों हो रहे हैं, मतलब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो काफ़ी जगहों पर रेनफॉल जो है वो डिक्रीज भी हो रहा है। तो यहाँ पर स्पेशली जून एंड जुलाई यहाँ पर चैलेंजेस फेस कर रहे हैं सोइंग खरीफ क्रॉप, क्योंकि क्या होता है ना, जब भी रेनफॉल पैटर्न में चेंज होता है तो सोइंग पैटर्न भी चेंज हो जाता है। अब सोइंग पैटर्न मतलब जहाँ पर खरीफ क्रॉप आने थे वहाँ पर नहीं आ पाते हैं, जिसकी वजह से असली असर मतलब अच्छी फसल नहीं आ पाती। अच्छी फसल नहीं आएगी तो ऑब्वियसली क्या होगा, जो सप्लाई है वो कम हो जाएगा, सप्लाई कम होगा तो अपने आप प्राइसेस राइज हो जाएँगे, है ना। तो कौन से स्पेसिफिक स्टेट्स है जो मेंशन किया गया आर्टिकल में रेनफॉल पैटर्न के चेंज में, तो इसमें Rajasthan, Gujarat, central Maharashtra, part of Tamil Nadu ये हमें देखने को मिलते हैं। चेंजेस जो ऑब्जर्व किए गए हैं नॉर्थ ईस्ट मानसून में। <clears throat> North east monsoon मतलब जो डिक्लाइनिंग वाला होता है, मतलब जो खत्म होने वाला होता है, उसमें नॉर्थ ईस्ट मानसून यहाँ पर आता है, है ना। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो नॉर्थ ईस्ट मानसून ये अफेक्ट हुए हैं बेसिकली। अगर आप देखोगे तो नवंबर दिसंबर इसमें हमको टेन परसेंट रेनफॉल जो है वो ज़्यादा देखने को मिला है। तमिलनाडु, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश ये मेंशन किए गए हैं। परसेंटेज कंट्रीब्यूशन जो है साउथ वेस्ट मानसून का इंडिया में एनुअल रेनफॉल में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर nearly seventy six percent of Indian annual rainfall ये हमें साउथ वेस्ट का देखने को मिलता है, जो स्टार्टिंग आ रही है। Then जो खत्म होने वाला होता है उसमें मोस्टली हमें बचा हुआ ग्यारह परसेंट जो है वो देखने को मिलता है, कॉन्ट्रीब्यूट करता है। अब context of global warming and change in monsoon pattern article suggest करता है prioritise regional and sub district forecast. वहीं यहाँ पर और यहाँ पर बायफर्केट करो और छोटे छोटे टुकड़ों में बांटो, जिससे कि इन्फॉर्मेशन और सही तरीके से मिल पाए, जिससे कि जो एग्रीकल्चर है वो सही तरीके से हो पाए और हमारी फसलें सही तरीके से होगी तो एग्रीकल्चर में फार्मर्स को भी फायदा होगा और पूरे देश को फायदा होगा, क्योंकि प्राइसेस इंक्रीज नहीं होंगे। तो ये चीज़ बेसिकली देखने को मिल रही है। अब नेक्स्ट यहाँ पर problem with Indian science management. अब देखिए आने के बहुत कम चांसेस है इसके बारे में, क्योंकि इसके बारे में क्रिटिसाइज ही किया गया। प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है आर्टिकल का, कि यहाँ पर एड्रेस कर रहा है चैलेंजेस एंड इनएफिशिएंसी इंडिया के साइंस एडमिनिस्ट्रेशन में, ठीक है। यहाँ पर जो करंट सिस्टम है उसको रिस्ट्रक्चर करने की बात की जा रही है, जो इंडियन साइंस सिस्टम है, एडमिनिस्ट्रेशन है उसके बारे में। पर्टिकुलरली यहाँ पर जो सीनियर साइंटिस्ट है उनका डोमिनेंस इसकी बात कर, कर रहे हैं। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो सस्टेन्ड इकोनॉमिक प्रोग्रेस ये साइंटिफिक एडवांस से कैसे लिंक्ड है, कि भाई अगर साइंटिफिक एडवांसमेंट होगी तो हमारा इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी होगा, ये कैसे होगा। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि बेसिकली जो साइंटिफिक एडवांसमेंट होती है, है ना, जो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट होती है, उसकी वजह से जो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन है वो भी चेंज होता है। मतलब यहाँ पर जैसे साइंस में एडवांसमेंट होगी वैसे ही यहाँ पर इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन जो है वो भी फलेगा फूलेगा। तो ये चीज़ क्या होगी, ये चीज़ अगर ये बेसिकली क्या होगा, ये हो रहा है तो इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है, क्योंकि क्या होता है जो पैसा आएगा तो साइंस में और एडवांसमेंट, साइंस में एडवांसमेंट तो चीज़ों में प्रोडक्ट्स नए नए बनेंगे, प्रोडक्ट्स नए नए बनेंगे तो अपने आप जो डेवलपमेंट है वो होगी, लोग परचेस करेंगे और इकोनॉमी हाई होगी।
की चैलेंजेस क्या है जो इंडियन रिसर्च फेस कर रहा है? देखिए सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो R N D. R N D तो आप हर जगह लिख दो, ठीक है, कि मेजर वही प्रॉब्लम है कि आर एन डी में हम इतना खर्च नहीं करते हैं। तो यहाँ पर ओवरऑल एक्सपेंडिचर जो है रिसर्च एंड डेवलपमेंट में, आर एन डी में, वो इतना नहीं हो पा रहा है, है ना। तो यहाँ पर बात कर रहे हैं कि भाई यहाँ पर इफिशियंसी एंड रेजिलियंस को हम फेल कर रहे हैं, मतलब हो नहीं पा रहा है अपने से। इन विच एरिया इंडिया जो है वो डिक्लाइन फेस कर रहा है। इंडिया जो है वो global standing particularly space programme जो है वहाँ पर, जहाँ पर इंडियन स्पेस जो है ranked eight in launch number of in twenty two. Additionally India lead in nuclear energy and critical science and technology theme जैसे जीनोम हो गया, रोबोटिक्स हो गया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये भी डिमिनिश होता जा रहा है, है ना। देन यहाँ पर अगर आप देखोगे रोल ऑफ सीनियर साइंटिस्ट, मतलब बेसिकली क्या है, आर्टिकल बोल रहा है कि भाई आप एक जगह साइंटिफिक एडवांसमेंट हमारी हुई, एक जगह अगर आप फोकस कर रहे हो कि बहुत अच्छा हुआ है, दूसरी जगह जो हम उससे भी बेहतर कर रहे हैं वहाँ पर हम फोकस क्यों नहीं दे रहे, वहाँ पर हम उतना डेवलप मतलब जो लोक लोकप्रियता है वहाँ पर क्यों नहीं बढ़ा रहे, जिससे कि और उसको बूस्ट मिले। तो इंडियन साइंस एडमिनिस्ट्रेशन जो है यहाँ पर सेंट्रलिटी ऑफ सीनियर साइंटिस्ट है जो हेवीली यहाँ पर वेरियस एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हैं, है ना, उनका डोमिनेंस यहाँ पर हो रहा है। अब आर्टिकल अजम्पशन क्यों कर रहा है कि good scientist make good science administrators, है ना। Article question the assumption that good scientist make good scientist science administrator. ये ऐसा यहाँ पर बोल रहा है कि भाई ऐसा क्यों आप बोल रहे हो, ऐसा क्यों आप समझ रहे हो कि अगर कोई अच्छा साइंटिस्ट है तो अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर भी बनेगा साइंस का। एडमिनिस्ट्रेटर मतलब क्या है, संभालना सब चीज़ों को। तो ये यहाँ पर क्वेश्चन किया जा रहा है गुड साइंटिस्ट के स्किल पर कि भाई अच्छा साइंटिस्ट है, हम मान रहे हैं बहुत अच्छा साइंटिस्ट है, लेकिन उसको एडमिनिस्ट्रेशन की भी आप स्किल दे रहे हो जो उसको नहीं जम पा रही है, है ना। तो ये प्रॉब्लम आ रही है कि skill, tact, realism, flexibility, firmness, ये सारी चीज़ें हो रही है। Historical factor does the article attribute to current state Indian administration में, तो आर्टिकल एट्रीब्यूट करता है current state of Indian administration to historical factor. यहाँ पर basically high end equipments in few institution post independence के टाइम पर अगर आप देखते हैं। अब यहाँ पर एनालॉगी क्या है, आर्टिकल जो ड्रॉ करता है, एनालॉगी यही है कि भाई यहाँ पर जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनाइजेशन होती है साइंस की ऑर्गेनाइजेशन, तो साइंटिफिक रिसर्च करना और साइंस की ऑर्गेनाइजेशन को चलाना दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। तो यहाँ पर उसी तरीके से जिसके पास जो स्किल है उसी हिसाब से देनी चाहिए। एडमिनिस्ट्रेशन को ज़रूरी नहीं कि आप साइंस जो बहुत अच्छा साइंटिस्ट है उसी के हाथ में दो। तो ये चीज़ें बेसिकली आर्टिकल बात कर रहा है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है, आर्टिकल है, वो है नगरा स्टाइल। ये क्या है, जो अयोध्या राम टेम्पल जो बिल्ड किया जा रहा है, है ना, अयोध्या राम टेम्पल यहाँ पर इनॉग्रेट होना है ट्वेंटी सेकेंड जनवरी को। अब यहाँ पर जो चंद्रकांत सोमपुरा है और उनके सन है, उन्होंने डिज़ाइन किया है complex in Nagara style in temple architecture. Nagara style है ये, ठीक है, दो तरीके के, मतलब ब्रॉडली दो तरीके के होते हैं।
उसमें हमें नगरा एंड द्रविड़िया स्टाइल देखने को मिलता है। नगरा मतलब जो नॉर्थ में है, द्रविड़ा मतलब जो साउथ में है, है ना। तो Nagara style of temple architecture emerge some time in fifth century C, <clears throat> late Gupta period में देखने को मिला है नदर्न इंडिया में। एंड उसी के साथ साथ यहाँ पर द्रविड़ स्टाइल जो है वो सेम ऑलमोस्ट सेम पीरियड, लेकिन वो अलग पलावा इसमें वो बेसिकली आया था। नगरा टेंपल जो है build on rise in plinth. यहाँ पर अगर आप देखोगे इस तरीके का हमें नगरा स्टाइल देखने को मिलता है। इसमें जैसे हमने देखा है ना अयोध्या में भी किस तरीके का है, यहाँ पर तीन मंडप हमें देखने को मिल रहे हैं, है ना। ये फर्स्ट मंडप, ये सेकंड मंडप, ये थर्ड मंडप। एंड इसी के सामने हमें क्या देखने को मिल रहा है, इसी के सामने हमें एक शिखर देखने को मिल रहा है, इसको हम कहते हैं शिखरा। और उसी के साथ साथ इसी के बड़े जो सबसे बड़ा शिखर जो रहता है उसी के नीचे गर्भगृह रहता है, जहाँ पर रामलला उनकी जो मूर्ति है वो स्थापित की जानी है, है ना। तो इस तरीके का हमें पूरा आर्किटेक्चर जो है वो देखने को मिलता है। तो बेसिक इसमें क्या होता है, मंडप होता है, गर्भगृह, गर्भगृह होता है, है ना, गर्भ जहाँ पर मूर्ति होती है। एंड यहाँ पर जो प्रदक्षिणा है उसके लिए भी पथ या पाट दिया जाता है। एंड यहाँ पर एक शिखर, बहुत बड़ा शिखर होता है। अब यहाँ पर आप देखोगे तो उसी तरीके से हमें महामंडप, मंडप, महामंडप इस तरीके से देखने को मिलते हैं। गर्भगृह जो है वो देखने को मिलता है एंड यहाँ पर शिखर देखने को मिलता है, टावर देखने को मिलता है। तो यही चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है, है ना। नगर टेम्पल लाइस प्लिंथ पर होता है, गर्भगृह वहाँ पर होता है जहाँ पर आइडियल या फिर डेटी रेस्ट करते हैं। एंड टावर जो होता है गर्भगृह के ऊपर उसको शिखर जो है वो कहा जाता है। एंड यहाँ पर अगर आप देखोगे तो नगरा स्टाइल जो है वो अलग-अलग तरीकों से बिल्ड की गई है। उसमें हमें वल्लभी देखने को मिलता है, पमसना देखने को मिलता है, लैटिन देखने को मिलता है, शेखारी देखने को मिलता है एंड भूमिजा देखने को मिलता है। तो वल्लभी जो है वो बेसिकली ये वल्लभी, ये अगर आप देखोगे तो एक वुडन जो स्ट्रक्चर है वो देखने को मिलता है, है ना, इस तरीके का रूफ बनाया हुआ। मेन जो है लैटिना से यहाँ पर शिखर टाइप का जो है वो शुरू होता है, इमर्ज होता है, है ना। एक शिखर जो है सिंगल स्लाइटली कर्व्ड टावर जो है फोर साइड इक्वल लेंथ वो देखने को मिला है। एंड then फिर उसके बाद तो शेखरी ये सब आने लगे। द्रविड़ा में अगर हम देखते हैं तो विमान देखने को मिलता है, मतलब यहाँ पर द्रविड़ा स्टाइल अगर आप देखोगे तो इस तरीके से ये ऐसा यहाँ पर निकला होता है, है ना। तो उसको हम कहते हैं विमान, ठीक है, उसको विमान कहा जाता है। उसमें भी मंडप हमें देखने को मिलता है, गर्भगृह वहाँ पर भी होता है, है ना। तो ये विमान होता है। अब देखिए आर्ट एंड कल्चर के रूप में इस पर क्वेश्चन आने की बहुत ज़्यादा चांसेस है। ज़रूरी नहीं कि यहाँ पर नगरा स्टाइल पर ही पूछा जाए, हो सकता है खोद खोद कर अलग अलग स्टाइल पर पूछा जाए। उसके लिए यूट्यूब पर वीडियो जो है वो अवेलेबल है, आज ही मैंने अपलोड किया है टेम्पल आर्किटेक्चर पर। तो डिटेल में UPSC और बाकी State PSC के लिए आपको सभी स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर यहाँ पर देखने को मिलेंगे हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट के साथ। तो ये वीडियो आप मिस मत कीजिएगा, ये वीडियो बहुत ज़बरदस्त बना हुआ है। और जो आर्ट एंड कल्चर का कोर्स है basically M M academy app पर, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था MM Academy App पर, उसी में से वो वीडियो मैंने निकाल कर आपके लिए अपलोड किया है, क्योंकि एग्जाम में पूछे जाने की संभावना काफ़ी ज़्यादा है। तो इसलिए ये जो वीडियो है इसको आप ज़रूर देखिएगा और बाकी भी UPSC के कोर्सेज के लिए आप MM Academy App जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये है हमारे वीडियो का एंड, मिलते हैं हम अगले वीडियो में। जय हिंद।